तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन पूछ रहा है दोस्तों कि zero point one two one, उसके बाद फिर वन टू वन, फिर वन वन टू वन, उसके बाद फिर double one one two one, इस तरह से यहाँ पे डैश डैश करके दिया गया है दोस्तों कोई संख्या। ये पूछा जा रहा है कि कौन सी संख्या है, एक परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या या फिर पूर्णांक संख्या पे इनमें से कोई नहीं। तो देखिए आप लोग कंडीशन पढ़े होंगे दोस्तों यहाँ पे कि कोई भी संख्या अगर रिपीटेड होते हैं, यहाँ पे देखिए वन टू वन, फिर वन टू वन, फिर इसके बाद फिर इसके बाद वन वन टू वन, ये रिपीटेड है दोस्तों, इसका मतलब ये कभी खत्म नहीं होने वाला है, ठीक है। तो इस संख्या हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, अपरिमेय संख्या। कौन सी संख्या बोलते हैं, अपरिमेय संख्या बोलते हैं, इरेशनल नंबर बोलते हैं। इसलिए इसको याद रखिएगा दोस्तों, इरेशनल नंबर। एक का से उत्तर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। जो भी संख्या यहाँ पे पी अपॉन क्यू के रूप में नहीं लिखा जा सकता है उसको हम लोग अपरिमेय संख्या बोलते हैं, ठीक है। और जिसको हम लोग पी अपॉन क्यू के रूप में लिख सकते हैं, जहाँ पे क्यू जो है नोट इक्वल टू जीरो होना चाहिए, ठीक है, तो वो परिमेय संख्या हो जाता है। लेकिन यहाँ पे देखिए दोस्तों संख्या जो है रिपीटेड हो रहे हैं, तो ये अपरिमेय संख्या का उदाहरण हो जाएगा। तो सही उत्तर एक का बी। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखिए दोस्तों, बहुत ही सिंपल और इंपॉर्टेंट ये सारे क्वेश्चन है, तो लास्ट तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा। वन अपॉन रूट टू अब कौन सी संख्या है, देखिए वन अपॉन रूट टू, तो यहाँ पे रूट टू जो है दोस्तों ये पूर्ण वर्ग नहीं है, तो ये भी आप लोगों को यहाँ पे अपरिमेय संख्या हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे one root four root nine ये रूट सोलह ये सभी दोस्तों आपका परिमेय संख्या है। लेकिन यहाँ पे root two, root three, root five, root seven, ये सभी जो रूट एट, ये सभी आप लोग का अपरिमेय संख्या का उदाहरण है। तो वन अपॉन रूट टू भी होगा दोस्तों एक अपरिमेय संख्या का उदाहरण होगा, ठीक है। तो सही उत्तर यहाँ पे दो का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए तीसरा क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन अभाज्य संख्या है। देखिए दोस्तों प्राइम नंबर आप लोग पढ़े होंगे आठ नौ ग्यारह पंद्रह ऑप्शन में है। ऐसी संख्या जो स्वयं और एक से कट सके उसको हम लोग अभाज्य संख्या बोलते हैं। जैसे आठ है दोस्तों तो एक से दो से चार से आठ से भी कट सकते हैं, तो ये नहीं होगा। नौ जो है यहाँ पे दोस्तों एक तीन नौ से कट सकता है, ये भी नहीं होगा। पंद्रह देखते हैं दोस्तों एक तीन पाँच, उसके बाद यहाँ पे पंद्रह से कट सकता है, तो ये भी आप लोग का यहाँ पे नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे सही उत्तर आपका ऑप्शन नंबर ग्यारह हो जाएगा, जो एक और ग्यारह से यहाँ पे कट रहा है, तो सही उत्तर यहाँ पे तीन का ऑप्शन नंबर सी। देखिए दोस्तों ये सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर्स में पूछे जा चुके हैं और इम्पोर्टेंट सारे क्वेश्चन है। अगर बन रहा है दोस्तों तो आप लोग आसानी से बोर्ड परीक्षा में ये सारे क्वेश्चन हल करके आ जाओगे, ठीक है। देखिए निम्नलिखित में से कौन परिमेय संख्या, चौथा नंबर क्वेश्चन है, और परिमेय संख्या का मैंने आप लोगों को बताया था जो पूर्ण वर्ग हो और पी अपॉन क्यू के रूप में हम लोग उसको लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए ही आपका सही है दोस्तों, जैसे रूट अंडर उनचास और अपन रूट अंडर आपका सिक्सटी फोर है, ठीक है। तो ये आप लोग का क्या हो जाएगा सात अपॉन आठ, तो ये आपका पी अपॉन क्यू रूप के रूप में हम लोग इसको लिख सकते हैं। तो ये आपका हो जाएगा यहाँ पे कौन सा संख्या, परिमेय संख्या हो जाएगा ये रूट अंडर उनचास अपॉन सिक्सटी फोर। बहुत ही सिंपल और इजी क्वेश्चन था ये।
अब देखिए दोस्तों इसमें छात्र जो यहाँ पे पाँच नंबर जो क्वेश्चन पूछा गया है कि यदि x upon p upon q एक परिमेय संख्या ऐसी है, परिमेय संख्या के रूप में बताया गया है कि है, लेकिन यहाँ पे q जो है वो क्यू एन और एस के पावर m के रूप का है, जहाँ n और m धनात्मक पूर्णांक होता है, तब x का जो दशमलव प्रसार होगा वो क्या होगा। देखिए दोस्तों कोई भी संख्या अगर यहाँ पे p अपॉन क्यू के रूप में बताया गया है और यहाँ पे q जो है यहाँ पे q के पावर n और s के पावर यहाँ पे m के रूप में है, तो और यहाँ पे जो n है और m है ये आपका धनात्मक है, पॉजिटिव है दोस्तों इंटीजर, तब x का जो दशमलव प्रसार होगा वो शांत होगा, ठीक है। तो ये धनात्मक कंडीशन होना चाहिए दोस्तों यहाँ पे, ठीक है, जो q के पावर n और s के पावर m के रूप में हो, जहाँ n और m धनात्मक पूर्णांक हो, ये कंडीशन है दोस्तों, आप लोग को याद करना पड़ेगा। ये शांत यहाँ पे दशमलव प्रसार होगा। तो सही उत्तर यहाँ पे पाँच का ऑप्शन नंबर बी आपका राइट है। अब देखिए छः नंबर बहुत ही इजी क्वेश्चन, बहुत सारे छात्र इसको बना भी लिए होंगे। यदि अल्फा और बीटा द्विघात बहुपद यहाँ पे एफ एक्स का मान दिया गया है दोस्तों, x square plus two x plus three दिया गया है, का मूल जो है वो अल्फा और बीटा यहाँ पे बताया गया है। यदि अल्फा और बीटा द्विघात बहुपद इसका मूल है, ठीक है, तो one upon alpha plus one upon beta का मान कितना होगा, तो आप आसानी से जानते होंगे अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस बी अपॉन ए होता है, तो जहाँ पे माइनस दो अपॉन एक हो जाएगा तो ये माइनस दो ही आएगा। अब अल्फा इंटू बीटा का भी आप लोग मान जानते होंगे सी अपॉन ए होता है, तो सी का मान यहाँ पे तीन है, तीन अपॉन एक तीन। अब आसानी से आप लोग बना लीजिएगा। अब होगा दोस्तों one upon alpha plus one upon beta का मान alpha plus beta into alpha into beta, ठीक है। तो ये अल्फा प्लस बीटा का मान यहाँ पे माइनस टू अपॉन थ्री, तो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा minus two upon three, option number B आपका राइट हो जाएगा। Option number B minus two upon three, one upon alpha plus one upon beta का वैल्यू निकालोगे तो ठीक है। बहुत ही ईजी था, आप आसानी से इसको बना लीजिएगा, ठीक है। वैसे मैंने आप लोग के यहाँ पे बता भी दिया, तो सही उत्तर छः का ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
अनअकैडमी लेकर के आया है आप लोगों के लिए आस्क ए डाउट फीचर। अगर आपको भी किसी सब्जेक्ट में कोई डाउट है या फिर किसी क्वेश्चन में कोई डाउट है तो आप अनअकैडमी के आस्क ए डाउट फीचर के माध्यम से अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि कैसे आप इस फीचर का जो है लाभ उठा सकते हैं, कैसे इस फीचर को आप यूज कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अनअकैडमी के लर्निंग ऐप के आस्क ए डाउट पर जाना होगा। उसके बाद आपको अपनी क्वेश्चन की पिक लेनी होगी, या नहीं तो आप अपने गैलरी से भी क्वेश्चन को सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको अपने क्वेश्चन को क्रॉप करना है और आस्क ए डाउट पर अपलोड कर देना है। उसके बाद आपका अपना सब्जेक्ट चूज करना है। जैसे मेरा सब्जेक्ट साइंस है तो हम साइंस चूज करेंगे।
इसके कुछ देर ही बाद आपको जो है इसका सोल्यूशन मिल जाएगा। इसके बाद आपको व्यू सोल्यूशन पर क्लिक करना है, जहां आपको एक प्रॉपर वीडियो सोल्यूशन मिल जाएगी। साथ ही अगर आप 10 मार्च तक 10 डाउट पूछते हो तो, तो आपको अनअकैडमी प्लस की सब्सक्रिप्शन फ्री में मिलेगी। इसके साथ ही आप अनलिमिटेड कोर्स में इनरोल कर सकते हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम इस फीचर को यूज कर रहे हैं तो आपको इसको अनलॉक करने के लिए कोड की ज़रूरत होगी, जहां पे आप SSP10 को यूज कर सकते हैं। ठीक है, इस कोड को यूज करने के बाद आप इस फीचर को अनलॉक कर सकते हैं और आप अपने मन चाहे जो डॉट जो है वो पूछ सकते हैं। आप जितना भी डॉट पूछना चाहे वो आप डॉट पूछ सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से जाकर आप अनअकैडमी को डाउनलोड कीजिए और इस फीचर का जो है फ़ायदा आप लोग उठाइए।
Question सेवन नंबर है दोस्तों, क्या लिखा है, टू माइनस एक्स, कोष्ठ में दिया है एक्स माइनस वन। अब इसका पूछा है कि शून्यकों का गुणनफल, मान लेते हैं इसका शून्यक अल्फा और बीटा है तो अल्फा इंटू बीटा का वैल्यू आप लोग को बताना है। तो इसको हम लोग हल कर लेंगे दोस्तों, टू माइनस एक्स स्क्वायर और यहाँ पे हो जाएगा प्लस एक्स, तो इसको हम लोग सजा देंगे, यहाँ पे minus x square plus x plus two, ठीक है, इस रूप में हो जाएगा। अब अल्फा इंटू बीटा हम लोग निकालेंगे मूल का गुणनफल, तो यहाँ पे टू अपॉन माइनस वन हो जाएगा, तो माइनस टू आपका राइट आंसर हो जाएगा। किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर ए में है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर ए, इस बहुपद के शून्यकों का गुणनफल माइनस दो होगा, ठीक है। अब आठ नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन बहुपद नहीं है, तो बहुपद का रूल होता है दोस्तों यहाँ पे minus two x cube plus one x के power minus one upon two minus four x plus one. तो देखिए दोस्तों यहाँ पे माइनस में दिया गया है तो ये आप लोग का यहाँ पे बहुपद नहीं होगा, जो पावर यहाँ पे दिया गया है ना वो माइनस में है, ठीक है। तो सही उत्तर यहाँ पे आपका आठ का सी हो जाएगा, ये आपका बहुपद का रूप नहीं है। एक्स के power minus one upon two, x के पावर वन अपॉन टू रहता तो ये हो जाता, लेकिन यहाँ पे निगेटिव में है तो ये आपका संभव नहीं है बहुपद होना। तो सही उत्तर यहाँ पे आठ का ऑप्शन नंबर सी राइट है। चलिए नौ नंबर देखते हैं दोस्तों कि यदि युगपत समीकरण निकाय का अनगिनत हल हो, आप लोग पढ़े होंगे दोस्तों ए वन बराबर बी वन बराबर ये इस तरह से पढ़े ना, सी वन फिर A two B two C two, अनगिनत हल हो, हो तो उस समीकरण निकाय का जो मतलब वह समीकरण निकाय क्या कहलाता है, ठीक है। इस तरह का आप लोग पढ़े होंगे अनगिनत हल होने का शर्त, ठीक है। तो वह समीकरण निकाय जो कहलाएगा वह कहलाएगा दोस्तों आपका आश्रित समीकरण निकाय। कौन सा कहलाएगा, आश्रित समीकरण। इसको आप लोग पढ़े होंगे, याद कीजिएगा दोस्तों, ठीक है। ये परिभाषा है, यदि युगपत समीकरण निकाय का अनगिनत हल होता है तो वह समीकरण निकाय आपका आश्रित समीकरण निकाय कहलाता है। तो सही उत्तर यहाँ पे नौ नौ का सी। अब दस नंबर है दोस्तों कि यदि x प्लस टू वाई बराबर नाइन है, यदि x बराबर पाँच है तो y का वैल्यू कितना, बहुत simple, x plus two y बराबर नाइन, तो x के बराबर पाँच प्लस टू वाई बराबर नाइन, तो टू वाई बराबर यहाँ पे चार, तो वाई का वैल्यू ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा ए, ठीक है। तो सही उत्तर यहाँ पे दस का ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा दो। चलिए ग्यारह देखते हैं दोस्तों कुछ और क्वेश्चन यहाँ पे कि द्विघात समीकरण x square minus five x plus eight बराबर जीरो के मूलों की प्रकृति जो होगी वो क्या होगी। अब द्विघात समीकरण दिया गया है दोस्तों x square minus five x. देखिए इस तरह के क्वेश्चन आप लोग जरूर बनाइएगा दोस्तों, ठीक है, ताकि इस तरह के प्रश्न को आप लोग आसानी से वहाँ पे परीक्षा हॉल में हल कर सके। अगर आप लोगों को यहाँ पे प्रैक्टिस बन जाएगा दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन बनाने के लिए, ठीक है। तो आप लोग जल्द से जल्द यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन मैं आप लोग को बता रहा हूँ उसको आप लोग कॉपी कलम पे जरूर हल कीजिए। तो x square minus five x plus eight बराबर जीरो यहाँ पे दिया गया है, तो उसको मूलों की जो प्रकृति होगी विवेच विवेचक निकालना पड़ेगा दोस्तों आप लोग को, डिस्क्रिमिनेंट आप लोग पढ़े होंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे डी बराबर क्या होता है b square minus four a c, तो बी स्क्वायर यहाँ पे होगा पच्चीस माइनस फोर गुने ए, ए गुने आठ, तो यहाँ पे आ जाएगा पच्चीस माइनस आठ चौके बत्तीस, इसका मतलब माइनस सात जो है ये आपका क्या है दोस्तों माइनस सात जीरो से छोटा है। क्या है दोस्तों जीरो से छोटा है। अगर जीरो से छोटा आता है इसका मतलब ये हो गया डी का वैल्यू जीरो से ये वाला हो गया, ठीक है, लेस देन जीरो हो गया। तो ये कंडीशन में क्या होता है दोस्तों आपका वास्तविक नहीं होता है, ठीक है, क्या होता है वास्तविक नहीं होता है। तो ये आप लोग याद रखिएगा, यहाँ पे अवास्तविक हो जाएगा, वास्तविक नहीं मतलब अवास्तविक, ठीक है। तो ये भी ऑप्शन में आपका सही हो सकता है। अगर वास्तविक सिर्फ रहता तो इनमें से कोई नहीं हो जाता, वास्तविक नहीं है तो इसका मतलब इसका ऑप्शन का मतलब हो गया अवास्तविक, ठीक है। तो सही उत्तर यहाँ पे ग्यारह का सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बारह देखते हैं कि यदि x square plus four x plus k के मूल वास्तविक हो तो के का वैल्यू यहाँ पे कितना होना चाहिए, ठीक है। देखिए डी बराबर निकालिए b square minus four a c, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए बी का मान चार चौके सोलह माइनस यहाँ पे फोर गुने कितना होगा दोस्तों चार से आपका कम होना चाहिए, ठीक है। क्या होना चाहिए चार से कम होना चाहिए। तो सही उत्तर यहाँ आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा दोस्तों आपका चार से आपका कम होना चाहिए और यहाँ पे बराबर भी हो सकता है, ठीक है। तो ये आपका के का value option number A right हो जाएगा, बी नहीं होगा दोस्तों क्योंकि यहाँ पे चार से देखिए बड़ा है, अगर के का वैल्यू हम लोग चार से बड़ा लेंगे तो ये अवास्तविक हो जाएगा, लेकिन चार से हमको छोटा और बराबर भी ले सकते हैं। तो सही उत्तर यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका बारह का ए हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे सी के जगह पे हम लोग एक दो तीन चार तक ले सकते हैं, ठीक है, ताकि ये सोलह से कम आए। तो सही उत्तर यहाँ पे बारह का ऑप्शन नंबर ए राइट है। चलिए कुछ और क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। तेरह नंबर है कि यदि ए पी यहाँ पे दिया गया है नौ बारह पंद्रह अठारह का एनवा पद क्या होगा। देखिए ए बराबर नाइन दिया गया है, डी बराबर यहाँ पे बारह माइनस नाइन बराबर तीन दिया गया है। अभी टी एन का वैल्यू आप लोग को यहाँ पे निकालना है। तो टी एन बराबर क्या होता है दोस्तों A plus N minus one into D. तो यहाँ पे ए का वैल्यू नौ है, एन का वैल्यू नहीं पता है हम लोग को, डी का वैल्यू तीन है, ठीक है। और यहाँ पे आप लोगों को निकालना है दोस्तों नौ nine plus three n minus three, तो ये हो जाएगा आपका थ्री एन प्लस सिक्स हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं? तो सही उत्तर यहाँ पे तेरह का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, क्योंकि टी एन पद निकालना था आप लोगों को, टी एन का वैल्यू आप लोगों को नहीं पता है, तो ये ऐसा ही फॉर्म में आ जाएगा, थ्री एन प्लस सिक्स होगा ये एनवा पद, ठीक है। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कि यदि किसी समांतर श्रेणी का एनवा पद इतना दिया गया है तो उसका पदांतर कितना होगा। यदि किसी समांतर श्रेणी का एनवा पद ए एन प्लस बी यहाँ पे दिया गया है तो इसका मतलब इसमें जो डिफरेंस होगा दोस्तों, कॉमन डिफरेंस पदांतर जो होगा वो आपका यहाँ पे ए होगा। कितना होगा दोस्तों? ए होगा, ठीक है। तो सही उत्तर यहाँ पे चौदह का ऑप्शन नंबर सी। इसका एक आता है दोस्तों कंडीशन, अगर ए एन प्लस बी यहाँ पे एनवा पद दिया गया है तो इसका पदांतर जो होगा मतलब कॉमन डिफरेंस जो होगा डी का वैल्यू ये ऑप्शन नंबर सी होगा, ए राइट आंसर। अब एक समांतर श्रेणी में एल का वैल्यू दिया गया है, एस का वैल्यू दिया गया है, कुल पद नाइन है, तो ए का वैल्यू आप लोगों को निकालना है। तो एस एन पे आप लोग निकाल सकते हो दोस्तों, ठीक है। एस एन वाले फार्मूला पे यहाँ पे कितना हो जाएगा दोस्तों ए का वैल्यू। तो दोस्तों इसको हल करने के लिए एक फार्मूला आता है यहाँ पे, एस एन बराबर आपका N upon two A plus L, ठीक है। जहाँ पे आपका एस एन का वैल्यू दिया गया है, एन का वैल्यू दिया गया है, कुल पद नौ है, इन टू ए का निकालना है और एल का वैल्यू यहाँ पे अट्ठाईस दिया गया है, ठीक है। तब आसानी से आप लोग निकाल सकते हो। यहाँ पे इसको हम लोग लेंगे तो दो गुने एक सौ चौवालीस हो जाएगा, नौ से यहाँ पे बारह दूनी कट जाएगा, बारह नौ एक सौ चौवालीस, बारह दूनी चौबीस, ए प्लस एल वाला एल सॉरी एल का वैल्यू यहाँ पे अट्ठाईस है और यहाँ पे निकला है चौबीस, तो ए बराबर अट्ठाईस माइनस यहाँ पे चौबीस कितना होगा दोस्तों आप लोग को, ये आपका यहाँ पे चार आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। समांतर श्रेणी का ए का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका दोस्तों, चार आंसर आ जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से जितने भी क्वेश्चन बताए हैं आप लोग को अच्छा लगा होगा। जितने भी क्वेश्चन मैंने बताए सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं दोस्तों। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी तरह के काफ़ी सारे वीडियोज आने वाले हैं दोस्तों इस चैनल की ओर से क्लास टेंथ वालों के लिए, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा दोस्तों वेबसाइट का, जहां से आप लोग को सभी सब्जेक्ट का चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव, साथ में subjective, online practice set, previous years model set paper और क्वेश्चन बैंक सारे आप लोगों को मिल जाएंगे मटेरियल। तो जाके आप लोग जरूर विजिट कीजिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है स्टार का स्टडी डॉट कॉम का, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, देखते रहिए।